हर दोई में मनाई गई देव रिशी नारग जैन्ती मौझूदा पत्रकारिता में राष्ट्र पर्थम हो गया है जो खुद को राष्ट्रिये विचार से असहमत पाते थे आज बहभी सबसे निकट कहलाना पसंद करते हैं हमें पत्रकारिता में राष्ट्र चिंतन और समाज हित को पिरमुकता देनी चाहिए राष्ट के हितों को तिरोहित करना किसी भी तरह से पत्रकारिता नहीं है हम पत्रकारों को पूर्वा ग्रह और दुरा ग्रह के इस्थान पर सत्या ग्रही होना चाहिए समय काला और परसितियों को सुईकार करना हमारे चिंतन में होना चाहिए ये बातें उत्तर परदेश राज सूचना आयुक्त सुभाज चंदर सिंग ने कही वेहरदोई के श्रीष चंदर अगरबाल इसमर्ती सभागार में रभी बार को आयोजित नारा जैंती समारों में बता और मुक बकता जन्पत के रूप में पत्रकारों को संबोधित कर रहे थे उन्होंने कहा कि हमें खबरें समाज से निकालनी पड़ेंगी राजनीती से नहीं राजनीतिक और आपरादिक खबरें लिखना ही पत्रकारिता है ये बात पूरी तरह सच नहीं है समाज में बहुत कुछ सकरात्मक प्रियास हो रहा है हमें उन खबरों को भी उठाना चाहिए उन्होंने कहा कि राष्ट्रिय मूल और राष्ट्र चेतना ही आज की पत्रकारिता का उद्देश होना चाहिए मुख अतिती दैनिक जागरड आगरा के उपसंपादक समाचार अजय शुकल ने कहा कि आम आदमी की इस्तिती को पहचानने का काम नारत का है अभाओ ग्रस्त और बिपन्नता में जीवन गुजारने बालों की खबर रखना और उसको राज सत्ता तक पहुँचाने बाला नारत है हमें ये देखने की जरूरत है कि हम सरकार को विबश करते रहें की वह जनाकांचाओं को पूरा करने के लिए सजग और सचेत रहे हमें उस दायत्व को रिखांकित करना है बदली हुई मौजूदा परिस्तितियों में जुड़ जाना है हमें अपनी द्रश्टी को ब्याफक करने की जरूरत है उन्होंने नर और नाराण के बीच में सूचनाओं और समस्याओं का आदान परदान करने बाली नारत की भूमिका को इसपश्ट किया अतितियों का स्वागद नगर पालिका फरशत के चेर्मैन सुखसागर मिश्र मधुर ने किया कारकरम की अध्यक्षता बरिष्ट पत्रकार शिरी मदन मोहन पांडे ने धन्यबाद ग्यापन अकिलेश दिंग और सफल संचालन महश मिश्र ने किया कारकरम में मुख रूप से केके अबस्ती महश मिश्र रिशी कुमार सैनी कुलदीव शर्मा गोपाल दुवेदी आशीश तरवेदी सुरनात अबस्ती खुनकुन बीरे शुकला हरीवश तिबारी राजीव मिश्र आनंद गुपता नबल किशोरबा नारज जैन्ती आयोजन समिती का पूरा सहयोग रहा अधर को अपले हमार जानत उन्याथ BMO किष्व दीश निमद डिन करता संहा झारा जाही हमीर, स्फवाइड का शाय का पूरा ह सब्सक्ता नान स्फन्ध का शयुत्व Rebecca